बीते कुछ दिनों में फलका थाना क्षेत्र अंतर्गत सोहथा उत्तरी पंचायत के बरेटा गांव और पिरकोमा पंचायत के चोचला ग्राम में पानी में डूबने से दो लोगों की मौत हो गई थी। इस मौत की खबर जैसे ही सांसद राजेश रंजन उर्फ पप्पू यादव को मिली, सांसद पप्पू यादव पीड़ित परिवार से मिलने फलका पहुंचे। सांसद पप्पू यादव सबसे पहले सोहथा उत्तरी पंचायत के बरेटा ग्राम में बीते दिनों कैलाश शर्मा के घर पहुंचे, जहां बीते दिन कैलाश शर्मा के 15 वर्षीय पुत्र की मौत पानी में डूबने से हो गई थी। वहां उन्होंने परिजनों से मुलाकात की, इस पूरी घटना को लेकर जानकारी ली और शोक जताते हुए उन्हें सांत्वना भी दिया कि आप लोगों को जल्द ही मुआवजे की राशि मुहैया कराई जाएगी। पीड़ित परिवारों से मिलने के बाद सांसद पप्पू यादव पिरकोमा पंचायत के चोचला गांव भी पहुंचे, जहां बीते दिनों रमन यादव का 16 वर्षीय पुत्र भी पानी में डूब गया था, जिससे उसकी मौत हो गई थी। वहां भी उन्होंने परिजनों से मुलाकात की और परिजनों को सांत्वना दिलाई कि आप सभी को जल्द ही मुआवजे की राशि मुहैया कराई जाएगी। वहीं सांसद पप्पू यादव ने हमारे केबीसी संवाददाता चंदन को बताया कि मैं यहां जनता की समस्याओं से रूबरू होने आया था। वहीं मौके पर ग्रामीणों ने सांसद पप्पू यादव को बिजली, सड़क, नल जल योजना से भी अवगत कराया और कहा कि गांव में सड़क और बिजली की व्यवस्था बहुत खराब है, उसे सुधार करवाई जाए। दूसरी ओर पप्पू यादव ने सभी ग्रामीणों को भरोसा दिलाया और कहा कि जल्द ही इस गांव की जो जर्जर सड़क है उसे निर्माण कराया जाएगा और बिजली की समस्या को भी दूर कराई जाएगी। इस मौके पर नैयर मसूद खान, वकील दास और मोहम्मद तहसील के साथ साथ कई जनप्रतिनिधि भी मौजूद रहे।